नमस्कार दोस्तों, GK दस का दम सीरीज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस सीरीज में आपको प्रतिदिन 10 प्रश्न मिलेंगे और ये सभी प्रश्न आपके सभी एक दिवसीय परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आप सबसे निवेदन है कि आप सब इस सीरीज से जरूर जुड़ें। आइए एक एक प्रश्न को हम लोग हल करते हैं। हमारा जो पहला प्रश्न है उसमें है कि निम्न में से कौन सा विकल्प सही रूप से सम्मिलित नहीं है। यहाँ आपको चार आंदोलन दिख रहे हैं, उसके सामने राज्य लिखे गए हैं, आपको मिलान करना है कि कौन सा आंदोलन किस राज्य से संबंधित नहीं है। पहले आंदोलन की बात करें, chipko andolan, चमोली जिला उत्तराखंड, ये बात सही है क्योंकि जब ये शुरू हुआ था तो चमोली जिला उत्तर प्रदेश का हिस्सा था, लेकिन इस समय क्या है, यह उत्तराखंड का हिस्सा है। अगर हम बात करें chipko andolan की, ये 1973 में शुरू हुआ। इसके जो जनक हैं ये सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट हैं, ठीक है। दूसरी बात करें apiko andolan की, तो हमारा apiko andolan जो है ये कर्नाटक में ना शुरू होके ये आपका तमिलनाडु में शुरू हुआ था, ये तमिलनाडु में शुरू हुआ था और ये भी वृक्ष बचाने से ही संबंधित है, ठीक है। ये chipko andolan के 10 साल बाद, मतलब ये 1973 में शुरू हुआ था, तो ये 1983 में शुरू होता है, ठीक है, ये 1983 में शुरू होता है। vishnoi andolan की बात करें तो बहुत पहले की बात है, 1730 की बात है। उस समय बिश्नोई समाज ने राजस्थान में एक उगने वाले पेड़ जिसका नाम है खेजड़ी, उसको बचाने के लिए vishnoi andolan शुरू किया था। यह भी पेड़ से संबंधित है। साइलेंट वैली प्रोजेक्ट, यहाँ भी साइलेंट वैली के आसपास एक हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट लगना था, इसी के विरोध में साइलेंट वैली प्रोजेक्ट शुरू किया गया, एक आंदोलन शुरू किया गया साइलेंट वैली, और जिसमें कहा गया इस प्रोजेक्ट के लगने से यहाँ के पर्यावरण को बहुत हानि होगी और इसे यहाँ लगना नहीं चाहिए, ठीक है। ये केरल में शुरू हुआ था, ये भी आपका ऑप्शन सही है। तो इस प्रश्न के माध्यम से आपने चार प्रश्नों को देखा और ये चारों प्रश्न आपके विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं। एक आंदोलन रह गया है जो जंगल बचाओ आंदोलन है, जो कि तत्कालीन बिहार में शुरू हुआ था, इस समय वो झारखंड का हिस्सा है, ठीक है। तो इसको भी किसी प्रश्न के माध्यम से हम लोग देख लेंगे। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के साथ सही सम्मिलित नहीं है। यहाँ पे आपको पांच राष्ट्रीय उद्यान दिए गए हैं और पांच राज्य दिए गए हैं, बताना है कि कौन सही सम्मिलित नहीं है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो ये कर्नाटक राज्य में है, ये ऑप्शन आपका सही है, ठीक है। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान यह आपके केरल राज्य में है। किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान आपके जम्मू कश्मीर में है। काजीरंगा गैंडे वाला जो है असम में है। और hemis national park ये जम्मू कश्मीर में ना होकर लद्दाख में। यदि हम बात करें 31 अक्टूबर 2019 के पहले की, तो पूरा जम्मू कश्मीर जो था एक राज्य था, लेकिन 31 अक्टूबर 2019 को क्या किया, इसे दो भागों में बांट दिया गया। एक जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश हो गया, दूसरा हमारा लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश हो गया। तो इस समय hemis national park की अगर बात करें तो ये लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में लेह नामक जिले में स्थित है, ठीक है।
अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि वायुमंडल में आर्द्रता को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है। यह प्रश्न इतना कंफ्यूजन क्रिएट करता है कि यदि कोई बच्चा ध्यान से ना पढ़े तो गलत करके आता है, क्योंकि यहाँ पे हमेशा दो ऑप्शन मिल जाएंगे, एक हाइग्रोमीटर एक हाइड्रोमीटर, और ये दोनों ऑप्शन हमें कंफ्यूज करते हैं। हम बात करते हैं आर्द्रता की। यदि कहीं पे आर्द्रता है या ह्यूमिडिटी है, मतलब वहाँ पे नमी है, तो वहाँ पे फंजाई क्या करेंगे, ग्रो करेंगे, पेड़ पौधे क्या करेंगे, ग्रो करेंगे। तो जब बात आती है आर्द्रता की तो आपका हो जाएगा हाइग्रोमीटर, क्योंकि जब आपकी नमी रहती है, खेत में नमी हो, ठीक है, या कहीं भी नमी होगी, तो वहाँ पे पेड़ पौधे या फंजाई क्या करेंगे, ग्रो करेंगे। तो आर्द्रता मापने के लिए हाइग्रोमीटर, ठीक है, आपेक्षिक घनत्व मापने के लिए हाइड्रोमीटर, घनत्व मापना है तो हाइड्रो, बैरोमीटर आपका जो है वायुमंडलीय दाब मापने के लिए, तथा पायरोमीटर जो है तापमान, उच्च तापमान, ठीक है, उच्च तापमान मतलब जो सूर्य से का तापमान कितना, ये मापने के लिए हम पायरोमीटर का उपयोग करेंगे, क्योंकि ये विकिरण पे आधारित होता है, ठीक है। तो इस प्रकार आपने चार प्रश्न देखे। अगला प्रश्न हम है, हम देखेंगे कि निम्न विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। चार गवर्नर जनरल हैं, उनके सामने उनके किए हुए कुछ कार्य हैं। पहली बात करते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस की, इन्होंने अस्थायी बंदोबस्त योजना लागू की, ठीक है। कॉर्नवालिस ने अस्थायी बंदोबस्त योजना लागू की, ये बात आपकी सही है। और इन्हीं को नागरिक सेवा का जनक भी कहा जाता है। कॉर्नवालिस को क्या कहा जाता है, नागरिक सेवा का जनक। इन्होंने अस्थायी बंदोबस्त योजना लागू की, जिसमें लगान का नब्बे परसेंट जो जमींदार होता था, लगान का नब्बे परसेंट कंपनी को दे देता था, दस परसेंट वो अपने पास रखता था। लॉर्ड विलियम बेंटिक की बात करें तो इन्होंने सती प्रथा का अंत किया, ठीक, अठारह सौ उनतीस ईस्वी में राजा राम मोहन राय ने अथक प्रयास किया। उसके बाद लॉर्ड विलियम बेंटिक जब आए तो उन्होंने सती प्रथा का अठारह सौ उनतीस में समाप्ति कर दिया। अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का अंत हो गया। lord dalhousi की बात करें, इन्होंने डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स, व्यापकता का सिद्धांत, मतलब हड़प नीति, राज्य हड़प नीति शुरू की। और इसके तहत सबसे पहले इन्होंने सतारा को हड़पा और सबसे लास्ट में अवध को भी कुशासन का आरोप लगाकर हड़प लिया, ठीक है। इनके समय में, डलहौजी के ही समय में क्या होता है कि मुंबई से थाने के बीच में, ठीक है, मुंबई से थाने के बीच में 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में रेल चलाई जाती है, ठीक है। और वुड डिस्पैच जो शिक्षा के लिए, एक शिक्षा में सुधार के लिए एक आयोग बना, वो भी डलहौजी के समय में ही आया था। लॉर्ड लिटन की बात करें तो यह स्थानीय स्वशासन का जनक नहीं था, ये ऑप्शन आपका गलत है, ठीक है। लॉर्ड लिटन जो है ये स्थानीय स्वशासन का नहीं, रिपन जो है वो स्थानीय स्वशासन का जनक माना जाता है। इन्होंने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाया था, जिसमें हिंदी समाचारों पे बहुत कड़ा प्रतिबंध लगा दिया गया था, लिटन के बारे में है। और रिपन के बारे में अस्थायी स्वशासन का इसे जनक कहा जाता है। इसके समय में जो जनसंख्या है दस साल पे गिनी जाने लगी, ठीक है, दशक की जनसंख्या जनसंख्या गणना शुरू हो गई थी।
तो ये रिपन के समय में हुई। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, निम्न में से किस ऊष्मा अंतरण विधि से पृथ्वी को सूर्य से ऊर्जा प्राप्त होती है? देखिए, पृथ्वी से, सूर्य से जब ऊर्जा आती है पृथ्वी तक तो बीच में क्या होता है? बीच में निर्वात मिलता है। बीच में क्या मिलेगा? निर्वात मिलेगा, वहाँ पे आपको वायु नहीं है, ठीक है, वहाँ पे आपको वायुमंडल नहीं मिलेगा। तो अगर बात करें हम conduction की, चालन की, ये केवल ठोस में होता है, convections की ये द्रव और गैस में होता है। लेकिन जब सूर्य से उष्मा आ रही है तो बीच में निर्वात है, तो निर्वात में ना तो conduction के द्वारा जा पाएगा ना तो संवहन के द्वारा, तो एक ही ऑप्शन बचता है रेडिएशन या विकिरण के द्वारा सूर्य से पृथ्वी तक ऊर्जा आती है। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे कि भारत ने पहला प्रयोगात्मक उपग्रह आर्यभट्ट प्रथम किस वर्ष लॉन्च किया? ठीक है, भारत ने प्रथम उपग्रह आर्यभट्ट प्रथम किस वर्ष लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया गया 1975, ठीक है, 1975 में रूस की सहायता से, ठीक है, रूस की सहायता से भारत ने अपना पहला प्रयोगात्मक उपग्रह आर्यभट्ट प्रथम लॉन्च किया। अगर हम बात करें उन्नीस सौ उनहत्तर की, क्या वह समय है जब इसरो की स्थापना होती है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की स्थापना होती है। 1973 ये टाइगर प्रोजेक्ट, ठीक है, और chipko andolan के लिए जाना जाता है। उन्नीस सौ अट्ठासी की बात करें तो भारत की पहली स्वदेशी मिसाइल पृथ्वी का सफल परीक्षण किया गया था। ये पृथ्वी से पृथ्वी पर मार करती है, ठीक है, ज़मीन से ज़मीन पर मार करने वाली भारत की पहली स्वदेशी मिसाइल है। उन्नीस सौ अट्ठासी में इसका सफल परीक्षण किया गया। तो चार जो साल हैं, चार ईयर हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण हैं। उन्नीस सौ उनहत्तर में इसरो की स्थापना होती है, ठीक है। उन्नीस सौ तिहत्तर में क्या होता है, टाइगर प्रोजेक्ट आता है, ठीक है, टाइगर प्रोजेक्ट उन्नीस सौ तिहत्तर में आता है और chipko andolan उन्नीस सौ तिहत्तर में शुरू होता है। उन्नीस सौ पचहत्तर की बात करें तो भारत का पहला प्रयोगात्मक उपग्रह आर्यभट्ट प्रथम छोड़ा जाता है रूस की सहायता से। उन्नीस सौ अट्ठासी में पहली मिसाइल पृथ्वी दागी जाती है, उसका भी सफल परीक्षण होता है। अगला प्रश्न हमारा, निम्न विकल्पों का सही मिलान करिए। chauri chaura kand, ठीक है, chauri chaura kand एक थाने में आग लगा दी जाती है, ये चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस को होता है, ठीक है। असहयोग आंदोलन गांधी जी के द्वारा शुरू किया गया, ये बहुत ही अच्छा चल रहा था, लेकिन चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस को क्या होता है कि एक ग्रुप एक थाने के किनारे से जा रहा होता है, थाने के पुलिस वाले उकसाते हैं और उस उकसाने में और जो विद्रोह हुआ उसके बीच में उस थाने में आग लगा दी जाती है, जिसमें कुछ पुलिस वाले जल के मर जाते हैं। इसी को chauri chaura kand कहा जाता है और ये चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस को शुरू हुआ था, ठीक है, चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस को ये शुरू हुआ था, ये बात आपका सही है। काकोरी ट्रेन डकैती नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस को शुरू होता है, ठीक है, इसमें क्या होता है कि लखनऊ के पास एक काकोरी नामक जगह है जहाँ पे एक ट्रेन को लूट लिया जाता है और इस ट्रेन को लूटने का जो विचार था ये सबसे पहले राम प्रसाद बिस्मिल के दिमाग में आया था और इस ट्रेन को लूटने की वजह से चार लोगों अशफाक उल्ला खां, राजेंद्र लाहिड़ी, राम प्रसाद बिस्मिल, रोशन सिंह को गिरफ्तार करके 1927 में फांसी दे दी जाती है। ठीक है, 1925 की घटना 1927 तक फांसी दे दी जाती है। दांडी मार्च 12 मार्च 1931 से 6 अप्रैल 1931, ये ऑप्शन आपका गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि 12 मार्च 1930 को दांडी मार्च शुरू हुआ, ठीक है, और 6 अप्रैल 1930 को ये दांडी पहुंचा था। साबरमती आश्रम से शुरू हुआ था, दांडी पहुंचा था। कुल 240 मील चल के गांधी जी ने नमक कानून को तोड़ा था और जिस दिन नमक कानून को उन्होंने तोड़ा उसी दिन से सविनय अवज्ञा आंदोलन की उन्होंने शुरुआत कर दी। दांडी मार्च के मतलब 6 अप्रैल 1930 को नमक कानून तोड़ा और उसी दिन क्या है सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत गांधी जी ने कर दी। भारत छोड़ो आंदोलन की बात करें तो 9 अगस्त 1942 को शुरू होता है। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे, पानीपत की पहली लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई? पानीपत की अगर लड़ाई की बात करें तो पानीपत में तीन लड़ाइयाँ लड़ी गई, ठीक है, पानीपत में तीन लड़ाइयाँ लड़ी गई। पहली लड़ाई 1526 ईस्वी में, पानीपत फर्स्ट जो होता है ये 1526 ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी और बाबर विजयी हो जाता है। दूसरी लड़ाई जो हमारी होती है ये अकबर, ठीक है, अकबर, ये दूसरी लड़ाई है 1556 में अकबर और हेमू के बीच में, अकबर वर्सेज हेमू, अकबर की जीत होती है। 1761 में पानीपत थर्ड होता है, ये मराठा वर्सेज अहमद शाह अब्दाली, अहमद शाह अब्दाली इसमें जीत जाता है, ठीक है, अहमद शाह अब्दाली के बीच में होती है, वो अहमद शाह अब्दाली इस युद्ध को जीतता है। और 1764 में क्या होता है, हमारा बक्सर का युद्ध होता है। बक्सर का युद्ध अंग्रेजों और मीर कासिम, ठीक है, शुजाउद्दौला और, और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के बीच होता है, जिसमें अंग्रेजों की विजय होती है, बक्सर का युद्ध होता है, ठीक है। तो इस प्रकार हमने चार युद्ध को देखा और उन चारों युद्धों में किस किस के बीच हुआ और कौन जीता ये भी देखा। इस प्रकार जो एक प्रश्न है उससे हम चार चार प्रश्नों को हल कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो दस का दम सीरीज है ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और हमारा आप सबसे निवेदन है कि आप लोग इस सीरीज से ज़रूर जुड़े। आपको आने वाली परीक्षाओं में बहुत ही इसका लाभ होगा, क्योंकि आने वाली परीक्षाओं में ठीक इसी प्रकार के प्रश्न, ठीक है, एक प्रश्न में चार चार विकल्प और चारों को मिलान करना है या उसमें कौन सा सत्य असत्य है छांटना है वाले प्रश्न ही ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में कौन सा कथन असत्य है, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में कौन सा कथन असत्य है? पहला कि यह गुलाम वंश का संस्थापक था, ये बात सही है, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक क्या है? गुलाम वंश का संस्थापक है। इसने कुतुब मीनार की नींव रखी और अजमेर में ढाई दिन के झोपड़े नामक मस्जिद का निर्माण कराया, ये भी ऑप्शन आपका सही है। यह इल्तुतमिश का गुलाम था, ठीक है, ये बात गलत है। इल्तुतमिश जो है ये कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था, ना कि कुतुबुद्दीन ऐबक इल्तुतमिश का गुलाम था, ठीक है। इसलिए इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम कहा जाता है, क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक खुद ही गुलाम था। इसकी राजधानी लाहौर थी, ये भी ऑप्शन आपका सही है। तो इस प्रकार यह इल्तुतमिश का गुलाम था, ये ऑप्शन आपका गलत हो जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी धातु इंसुलिन पाई जाती है? निम्न में कौन सी धातु इंसुलिन में पाई जाती है? तो इंसुलिन में पाई जाने वाली जो धातु है वो हमारा है जिंक, ठीक है। पहला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, इंसुलिन में जिंक धातु पाई जाती है। आयरन जो है ये हीमोग्लोबिन में पाया जाता है, विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है और मैग्नीशियम की बात करें यह हमारा क्लोरोफिल में पाया जाता है। तो इस प्रकार आपने फिर देखा कि एक प्रश्न को मैंने इस प्रकार मॉडिफाई किया है कि आपके लगभग चार प्रश्न हल हो जाएं। तो ये जो सभी प्रश्न हैं उनको ठीक हूबहू वही प्रश्न नहीं है जो एग्जाम में पूछे गए, उनको मॉडिफाई किया गया है, इनको इस लायक बनाया गया है कि एक ही प्रश्न से आपके लगभग चार से पाँच प्रश्न हल हो जाएं, ठीक है। और कोशिश ये की गई है कि प्रश्न जिस जब ऑप्शन बनाया जाए तो एक जैसे हों, जिससे कि लगभग उस तरीके की सभी चीज़ें एक ही जगह कवर हो जाए, ठीक है। तो ये आज का दस का दम का दस क्वेश्चन थे और आपने इन क्वेश्चन को देखा, आपकी प्रतिक्रिया कैसी है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये दस का दम सीरीज आपकी अब रेगुलर प्रतिदिन चलती रहेगी, आपको दस क्वेश्चन प्रतिदिन मिलते रहेंगे। आप इसके द्वारा अपनी नोट्स भी बना सकते हैं या इसकी जो पीडीएफ है उसको मैं टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, उसका लिंक यहाँ दे दूंगा। आप इसको डाउनलोड करके आप खुद इसको एज ए टेस्ट दे सकते हैं फ्यूचर में, ठीक है। क्योंकि यहाँ आंसर दिया नहीं गया है, जब आप टेस्ट देंगे, आप मिलान करेंगे या वीडियो दे के मिलान करेंगे तो आपके समझो एक टेस्ट हो जाएगा जो कि जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, ठीक है। तो आज आप लोगों से हम विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।